नाज्सकार हमारी सकास पेशकष में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ सुमिछ चोधरी आखर क्या पक रहा है भारत और अमेरिका के बीच में प्रधान मंती नरेंदर मूदी अमेरिका दोरे पर हैं, मुलाकातों का दोर जा रही है, बैटकों का दोर जा रही है और इस वक्त प्रधान मंती नरेंदर मूदी और बराक उबामा के बीच मुलाकात चल रही है और साथी साथ बराक उबामा आखर भारत से क्या चाहते हैं, एक्सपेक्टेशन्स भारत को लेकर क्या है जाहर है अगर भारत के बदलते परिवेश की बात की जाए तो कहीं न कहीं अमेरिका के पास एक मैसेज जरूर गया है कि भारत के इस बदलते परिवेश में अमेरिका को भागिदार बनना होगा साथी साथ क्या अब आगे वेवसाइक रिष्टे और ज्यादा सुदुरण होगे अगर वेवसाइक रिष्टों के अगर बात की जाए अभी तक तो भारत और अमेरिका के बीच में 100 अरब डॉलर का वेवसाइ होता है अब इस विवसाय को 500 अरब डॉलर तक बढ़ाने की बात की जा रही है सवाल ये है कि क्या ये रास्ता तै कर पाएंगे प्रधानमंती नरेंदर मोदी और साथी साथ अमेरिका के राजपती बराक उबामा इसी पर चर्चा करेंगे लेकिन पहले एक रिपोर्ट देखते हैं और आपको समझाते हैं कि ये मुलाकात इतनी महतोपूर्ण क्यों है उबामा मोदी से क्या चाहते हैं? नरेंदर मोदी का अमेरिकी दौरा गुजरात दंगों को रोकने के लिए ठोस कदम न उठाने के आरोग के कारण अमरीका ने उस समय के गुजरात के मुख्यमंतरी नरेंदर मोदी को दस साल तक वीजा देने से इनिकार कर दिया था लेकिन भारत में आंचुनाओ के दौरान भारी बहुमत से जीट के बाद अब वहीं अमरीका मोदी का दिल खोल कर स्वागत करने में लगा है तो वहीं प्रधानमंतरी अपने दौरे के आखरी दे आज अमेरिका के राष्ट्रपती बराक ओबामा से एक एहम मुलकात करेंगे तो उधर इस मुलकात के दोरान कई एहम समझोतों का अएलान हो सकता है इस मुलकात पर अमेरिकी राष्ट्रपती ओबामा को भारतिय प्रधानमंतरी से क्या उम्मीदे हैं आईए, एक नजर डालते हैं कि अमेरिका की संभावित मांगे क्या-क्या हैं। अमरीका भारत के अस्यानिक परमाडु शित्र में निवेश करने के लिए बेताब है, लेकिन उसे भारत के परमाडु दाईत्व खानून के सक्त नियमों पर एतराज है। लेकिन अधिकान्ष अमेरिकी कंपनियों को इस बात पर आपत्ती है कि परमाडु दुगटना की सूरत में सप्लाई करने वाली कंपनियों पर अनूचित बोज पढ़ सकता है। इस कारण अमरीकी परमाडु कंपनिया भारत में निवेश करने से कत्रा रही है। हाला कि कई सालों तक विश्व अस्तर की परमाडु तकनीक से वंचित रहे भारत के लिए इस तकनीक को पाने के दरवाजे भारत अमरीका परमाडु संजवते के बाद से ही खुले लेकिन अब तक इसका फायदा फ्रांस और रूस की कंपनियों को हुआ है। तो वहीं राष्ट्रपती ओबामा चाहेंगे कि प्रधानमंत्री मोधी इस पर अमरीका को किसी तरह काश्वासन दें ताकि अमेरिकी परमाडु कंपनिया भारत में निवेश कर सकें। का मजबूत इरादा रखता है। लेकिन राष्ट्रपती ओबामा की मांग होगी कि इस शित्र में विदेशी निवेश की सीमा बढ़े। वहीं इस समय रक्षा के शित्र में विदेशी कंपनियां 49% की भागिदारी कर रही है। तो वहीं आपको बता दें कि अमेरिकी कंपनियों को ये चूट अधिका करशक नहीं लग रही है। आपको बता दें कि दोनों देशों के बीच 2006 में 25 अरब डॉलर का व्यापार होता था, जो पिछले साल बढ़कर 100 अरब डॉलर हो गया है। अमरीका भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागिदार है। सूत्रों के मुताबिक ओबामा चाहते हैं कि कुछ सालों के अंदर आपसी व्यापार 500 अरब डॉलर तक पहुंच जाए। उबामा और मोदी की बैठकों को फूट मेरी खलकों में एक महत्वपूर घटना के तौर पर देखा जा रहा है। मोदी के लिए इस मांग को मानना सबसे आसान साबित हो सकता है। सुदर्शनीव्स के लिए गणिश पाठक की रिपॉर्ट तो क्या दिवेश के मामले पर बाचीत होने वाली है बराक उबामा और प्रधानमंती नरेंदर मोदी के बीच में या फिर जो तलखियां रही है कुछ अमेरिका और भारत को लेकर जिसमें BJP की कही ना कहीं जासुसी का जो मामला सामने आया था क्या प्रधानमंती नरेंदर मोदी बराक उबामा के सामने उसे भी उठाने वाले हैं या इन्वेस्टमेंट पर बात होगी उन तमाम कंपनियों को जिससे प्रधानमंती नरेंदर मोदी से पहले बाचीत करने वाले हैं रेड टेप के जगह, रेड कार्पेट की जो बात प्रधान मंत्री ने की है, क्या उसे निवेश के तौर पर कंपनिया लेने वाली है, क्या इस बदलते परिवेश में भारत और अमेरिका के रिष्टे बदलने वाले हैं, सवाल सबसे बड़ाई है, इसे मुद्दे पर चर्च प्रधान मंती नरेंद्र बूदी के इस पूरे दोरे के अंदर, अब महतवपून मुलाकाति या इसे एंड पॉंट कहा जाएगा, इस पूरे दोरे का, इसके बाद प्रधान मंती नरेंद्र बूदी रवाना होने वाले हैं, अमेरिका के बाद, सवाल ये है कि अब इस लास लेकिन आप देखिए कि अगर आप मोदी जी के जो बजट आया था जेटली जी ने दिया था और जेटली जी ने कहा था कि जो हवारे प्रोग्राम्स की और बजट की सफ़लता का बहुत सारा स्रेज़ है फडी आई पे जाएगा और उसके बाद 15 गर्स को भी मोदी जी ने कहा मेकीरन इंडिया का और मेकें ंडिया का और ने मेसेंस्थिकारिमिक और और द्रच की विचैन के लिए सथ है या पकितान चोटे मुलक के साथ है फिलिपिन के साथ है मिलिपिशा के साथ है उसके मकाबले है भारत उनके पृर शेंटेंडी लिस्त पो ले जाना मोझी का मकसद होगा कि और कुछिस करेंगे मोझी जी कि हमारे व्लाइक दिस्ते में किपने create करने की बात है एक आपने देखा से भी नुकलियर डील की बात भी आपने की ये 2005 में हो चुगा है हमारा ये अपतर सप्राई को लेकर मामना अटका हुआ यहां मोदी जी के एक अपर हैंड क्या है कि अभी इन्होंने अस्ट्रेलिया के साथ सप्राई का अग्रिमिन्ट कर लिया है और जो इंटर्शनल अटर्मिक एरजी के मात है देखने के बात थी नुकलियर एक्टिविटीज को उस पे भी अमेरिका जोड डालने को उस्ट करेगा उन तत्तों के हिसाब से अमेरिका इंडिया को दबाने को उस्ट करेगा लेकि मुदी जी समय मेरे समय दबने के हाला तो नहीं चुकि इंडियन सप्ला इनको होता रहेगा दिक्कत नहीं आएगी और इंवेस्टमेंट के लिए जहां तर बात है तो इंडिया बहुत बड़ा बाजार है और इंवेस्टर्स और फिर देशों से आएंगे और अमेरिका को इस समय जरुवत है हिंडुस्तान के साथ व्यापारी बढ़ाने चले इंवेस्टमेंट के बात कर रहा है और तमाम वो मुद्धे हैं जो भारत और अमेरिका के बीच महत्वपून है क्या प्रदान्मंति नरेंद्रमोधी टाम स्क्वाइर पर बोले मेडिसन स्क्वाइर पर बोले लेकिन सवाल अब आखरी मोड़ काoperation है अब महतवपुर्ण मुलाकात कही जा सकती है प्रधानमंति नरेंदर मुदी और बराक उबामा की अब मुलाकात भारत को क्या देने वाली है किस तरीके से इसे जो प्रोजेक्ट किया गया है या देखा जाये तो जिस तरीके से अब लोगों की जो जनाकांशाएं हैं इस यातरा को लेकर भारत के प्रधान मंतरी से पहले कहीं आतराव पजा चुके हैं निवेश भारत में आने की बात हुई है जापान ने इन्वेस्टमेंट की बात की है जीन ने इन्वेस्टमेंट की बात की है अमेरिका क्या देने वाला है क्या होगा इस में सुमिज जी मैं आपके इस सवाल का जवाब दूँ उसके पहले मैं एक छोटा सा निवेजन जरूर करना चाहता हूँ आप सब जैसे डाक्टर साब ने भी कहा और आप भी कह रहे हैं कि अभी तक जो हुआ उस सब बाहर की चीजे थी ऐसी बात नहीं सुमिज जी आज कोई पहली बार कोई प्रधान मंत्री अमेरिका नहीं गया है इससे पहले भी मुझे लगता है दो दर्जन से जादा बात यहां के प्रधान मंत्री वहां गये हैं और आदा दर्जन से जादा वहां के राश्पति भारत आए हैं लेकिन जब आ में आज प्रदान मंत्री और उवामा की मीटिंग पर हैं और जिस तरह के स्वागत की बात आप करें चाहे वह एरपोर्ड पहुंचने पर स्वागत हो चाहे संजुकतराश्त में। कर में राम बोधन की बात varand का dopर तप्हारत हब अन्वार सफराएन अवारत में तुरा पखुदान ध्यक्तिकोंगाने numbers और देवरा 나와 rang कुछ ऐखेशाआर वारी पहली बार परणreekगी और इस बैठक के पहले ओवामा जी ने कहा है कि हम साथ उन लोग ने कहा है कि आज हमारी आउसकता जो है गर मुझे आउसकता है अमेरिका की हिंदुस्तान को अगर भारत को आउसकता है अमेरिका की तो आज अमेरिका को भी आउसकता है भारत की इसलिए वो बार-बार कह रहे ह क्या भारत को मिलेगा और क्या अमेरिक्या को मिलेगा बात इससे भी आगे है आज जो यह बैठक होने वाली है इसमें भारत को और अमेरिक्या को तो मिलेगा मिलेगा दुनिया को क्या मिलेगा यह भी देखने वारी बात सुमझे आज जो ओमामा जी और मोदी जी मिल रहे हैं वो एक विकास की एक नई परिवासा लिखेंगे जिसके साथ पूरी दुनिया का विकास होगा और मानव मात का विकास होगा हम मोटे तोर पे कह सकते हैं भी जिसकी चल्चा राजनेता हैं मिलते रहे हैं अमेरिका में उनकी मुलाकाते होती रही है सवाल ये है कि अमेरिका का जो स्टेंड रहा है भारत को लेकर भारत की तरफ से आतंकवाद का मसला रहा हो या जो भी समस्यां अमेरिका को बताई गई है चाहे वो पाकिस्तान का मसला हो या कोई भी समस्या रही है पाकिस्तान या वो समस्यां जो भारत को परिशान करती रही है अमेरिका का स्टेंड अब तक लचर रहा है यानि आप लोगों की तरफ से भारत की तरफ से कोशे जरूर की गई लेकिन उस पर एक strong decision हमें अमेरिका की तरफ से देखने को नहीं मिला है इस बार क्या ये stand change होगा निश्चित तोर पर आज अमेरिका का रुख जो है भारत के प्रद्ध बदला है और मुझे लगता है कि प्रधान मंत्री मुदी के साथ और एक लंबे आर्से के बाद एक ऐसे प्रधान मंत्री आज गए हैं कि लगबग 15-20 वर्सों के बाद कि एक पहुमत की सरकार है और पहुमत की सरकार क्यों प्रधान मंत्री हैं और नेड़ाय प्रधान मंत्री हैं एक ऐसे प्रधान मंत्री हैं जो अपना नेड़ाय भी खुद लेते हैं मुझे लगता है इन सब के बीच में अगर हो गए हैं तो निश्चित तोर पर जो फैसला होगा वो सार्थक फैसला होगा और सही दिशा में फैसला होगा अगर देखा जाये तो अगर संपाद किये जो है वाशिंटन पोस्ट का उसमें छपा हुआ है कि ओबामा मोदी ने जो संपाद के लिखा है उसमें साथ साथ चलने का नारा दिया है साथ साथ चलने का मतलब क्या है हम किस चीज में साथ साथ चलने की बात कर रहे हैं परिस्थ है भारत के पास जिसको लेकर परिशानिया अकसर भारत और अमेरिका के बीच में बनी रही है यह उबामा जो बात कर रहे हैं यह किस राष्टे पर सास्ता चलने की बात है सृमिर जी दोनों और अपने राष्त को ले के बात करने कले बैठे हैं और उनके लावे उनके पास कुछती नहीं है हूँ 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 और अच्ट ठीश से चाहिए है। जहात बहुत तो देखिशन jullie जी बहुत है झाहिए है को पहले खता हुँ हूँ तो सरकार जब फैसले करते हैं देश के लिए फैसला करते हैं और यह बहुत अच्छी बात है कि हमारे देश के डल के बीच रास्त हित पर कोई समझो होता और कोई उनका अपस में मद्विद नहीं होता रास्ति सप्का एक है जिमेरिका के रास्त हित विलकुल उतने ही मजबू स्टिट्स नहीं देंगे तो उनके रास्त हित अपनी जगह ने यह काफी महत्वपूर्ण बात है अगर देखा जाए अगर भारत और अमेरिका के बीच में अगर इस तरीके से संबंद जो हैं सुधारने की बात की जा रही है भारत अगर पाकिस्तान के समर्थन में या पाक साइस के खिलाफ राज में सामिल होने के लिए कहेगा मोदी जी निकल मना भी किया है क्योंकि मोदी जी को अच्छी तर पता है कि पाकिस्तान की जब बात आगी तो अमेरिका हमारे साथ नहीं रहेगा चीन की बात आगी अमेरिका हमारे साथ नहीं रहेगा और रहा और तो और अपने अपने स्टेंड बे दोनों कायम रहेंगे निकल के कितना आता है व्यापाइट की हिसे में तो कुछ निकल के आएगा यह प्लिडिकल मामले में कुछ निकल के नहीं आएगा अगर अंतर राष्ट्यों संबंधों की बात की जाए अब पूरे ओवर ओल इस पूरे टूर के अंदर इसे सबसे जादा इंपॉर्टेंस हमें कहीं ना कहीं देनी चाहिए अब इस इंपॉर्टेंट मुलाकात से क्या निकल कर भार आएगा कि दो राष्ट्य अध्यक्ष मिल रहे हैं तो उसमें कुछ न कुछ तो निकल के आएगा लेकिन इंडिया को कितना फायदा होगा इस पर मुझे बहुत बड़ा डाउट है क्योंकि अमेरिका आज खुद अपनी एकॉनमी की जो उनकी स्थिति है एकनॉमिक्स जो उनकी स्ट अमेरिका की अपनी स्थिति खराब है हम पता नहीं क्या चाहते हैं कि हमें अमेरिका वाले आके कौन सी जादू की छड़ी दे देंगे कि हमारी डेवलप्मेंट हो जाएगी मेरे समझ में यह नहीं आती बलकि अगर आप याद कीजिए कि पिछले बार जब मामा इंडिया थ यह तो मेरे समझ के परे हैं तिने जी जब अमेरिका की परस्थतियां आर्थिक लिहाज से इस तरीके से हैं जो खुद अपनी एकनोमी को सर्वाइव कराने के लिए सांसे या ऑक्सिजन मांग रहा हो हम ऐसी क्या उम्मीद कर रहे हैं अमेरिका से कि हमारा जो इकनोमिक डव के पास अगर टेकनोलोजी है तो इस टेकनोलोजी को लेकर आप आईए और आज हिंदुस्तान को जो जरूरत हाओ सकता है मुझे लगते हैं एक तो सबसे ज़्यादा जरूरी है रोजगार हम चाहते हैं में मेडिन इंडिया के साथ मेकिन इंडिया की बात करें आईए भारत का नियुष्ण करते हैं आप आईए और आईओ को बनाएए और पूरे बिस्त है सप्लाइए करीम तहाँ बना कर रहें ये हमारा प्रोडेक्ट जो है हिंदुस्तान का प्रोडेक्ट अपूरे इंडिया में जाये और अर अब तक अम जो मेडिन चाइना मेडिन जापान और हमारे लोगों का जब ऐसा होगा तो निश्चित तोर पर पूजी भी भारत आएगी और दूसरी तरह तरफ से हमारे लोगों को रोजगार भी मिलेगा नमबर एक चीज हम टेक्नोलोजी के च्छेत में करें आज मोदी जी ने जब उस दिन आपने देखा मेडियन स्कॉयर म उसमें कहा कि हमने सबसे सबसे कि आटो का किरायर दस रुप एया देते हैं निश्चित तोर पर टेकनोलोजी में हम आगे हैं जिसके बाद सरंगी क्या रही हैं लेकिन हम साथ रूप है प्रच किलोमेटर की दर से हमने मंगल गरा को यहां से प्रचेपित किया लेकिन बहुत इस पर ले जाना चाहते हैं ये ठीक है लेकिन सवाल ये है कि अगर हम यहाँ पर निवेश की या फिर जो इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देनी की बात कर रहे हैं टॉप कंपनियों के सीयो से बात कर रहे हैं रेड कार्पिट की बात की जा रही है अमेरिका के पास इस वक्त ऐसी कौन सी स्थिती है या ऐसी कौन सी सामरिक ताकत है जो भारत को बढ़ावा देगी उनकी खुद की एकनॉमी डाउन है वो खुद भारत की तरफ तलाश रहे हैं कि भारत आया और हमें कुछ मदद कर दें प्रधानवंति नरेंद्र मोधी खुद उनसे निवेश लेने ग जैसे वहां उन्होंने कैंसर के श्चेत्र में उन्होंने अपना उन्होंने पुरस्कार विजएताँ है उनसे उन्होंने मिला भी मुद्र ने नियाये हaci יंदुस्तान में और हमारे यहां निकीशन सब्सक्राइब कि कुछ हो सकता है तो पिरियो करके देखा जाए तो बहुत सारी चीजह में जो एंपयाना चाहतीया। और हिंदुस्तान के बहुत सारी चीज़े हैं तो अमेरिका में जानी चाहिए ग्लोबलाइजेशन की बात है जे अर्शन साब सवाल यह है कि अमेरिका भारत के साथ साथ चलने की बात कर रहा है अमेरिका की मुझे नहीं लगता कि कोई भी टेक्नोलजी ऐसी है अमेरिका के पास जो हमारे पास नहीं हो except for medical क्योंकि research में certainly वो हमसे आगे हैं लेकिन एक चोटा सा एक्जामपल देना चाहता हूं हमारे है 90 आफ्टर इमर्जेंसी जब इंद्रा गांधी प्रैमिनिस्टर बनी तो उन्होंने मारुती गाड़ी लाया था ठीक आज हम 2014 में बैठे हैं आज तक मारुती ने अपनी गिर टेक्नोलोजी इंडिया को नहीं द जो तस्वीरे इस वक्त आप देख रहे हैं वाइट हाउस के अंदर की हैं प्रधानमंती नरेंद्र मोधी और बराक ओवामा के बीच में इस वक्त मुलाकाश चल रहे हैं कुछ देर के बाद ब्रीफिंग भी की जाएगी बताया जाएगा कि क्या कुछ भारत अमेरिका के ब बात की जा रही है, मेकेड इंडिया प्रोजेक्ट की बात की जा रही है, डिजिटल इंडिया की बात की जा रही है, उन तमाम कंपनियां जिन से प्रधानमंती नरेंद्र मोधी ने मुलाकात की है, उसके बाद जिस रेड कारपेट की बात की जा रही है, उन पर अब स्थित सबसे बड़ी बात है कि जब भी कोई प्रैमिस्टर्स आते हैं या जाते हैं बहुत सारे ट्रीटी साइन किये जाते हैं लेकिन उसमें रियली ग्राउंड लेवल पे कितने आते हैं ये भी देखना एक चोटा सा उधारन देखें आप हमारी एफाई पीबी के लिस्ट उठाई पिछले एक साल का और ये देखें कि उसमें कितरे इंवस्टमेंट के साइंज हुए हैं कि हम ये इंवेस्ट करेंगे और रियल ग्राउंड में 10% पर ऐसा भी नहीं आता है तो ऐसे वाइदे ऐसे सपने वियर नाट इन एलेक्शन टाइम जब हम खाले वाइदे आर सपने द करता है चीन जाप या इंवस्टमेंट की यहां पर बात करता है सवाल यह है कि अगर ग्राउंड जीरो की बात की जाए और एक ऐसे देश है जिसकी खुद आर्थे किस्तित यहां पर खराब है अगर जापान जैसा देश या चीन जैसा देश हमारे साथ इंवस्ट करकर ग्र हमारे नव जवानों के जो वीज़ा है सामर्त है उसको अगर काम में लाना है तो हमें मैनुफेक्टरिंग के और जाना पड़ेगा और इसके लिए हिंदुस्तान की भी पूरी ताकत लगें लेकिन विश्व की शक्तियों को भी हम दिमतन देते हैं और इसलिए मैं आज लाल के लिए कि प्रांचिर से विश्व भर में लोगों से कहना चाहता हूं कम मेक इन इंडिया क्या निवेश लाने में सफल होंगे पी ये मोदी मोदी से अमेरिकी कमपनिया क्या चाहती है या मेक इन इंडिया योजना रंग लाएगी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अमेरिकी दोरा देश के विकास में कितना अहम भूमी का निवाने वाला है ये तो अभी कहना आसान नहीं है लेकिन ये कहने में कोई दो राय नहीं होगा कि P.E.M. Modi अपनी अमेरीका यातरा को भारत के लिए अहम मान कर ही वहाँ गए है। P.E.M. Modi का अपनी विदेश यातरा पर जाने से पहले Make in India योजना की शुरुआत करना कहीं न कहीं ये संकेग देता है कि प्रधानमंत्री अपनी अमेरिकी यात्रा से भारत के लिए कई एहम आर्थिक निवेश कराने में सफल होंगे मोदी ने अमेरिकी कॉर्पोरेट जगत की बड़ी हस्तियों के सामने मेकिन इंडिया के लिए बात की साथ में भारत में लोगों की जिन्दगी बहतर करने की भी बात की मोदी ने इन सभी कंपनियों को भारत में निवेश के लिए भी आमंत्रित किया और वादा किया कि रेट टेप का सामना उन्हें नहीं करना पड़ेगा तो वहीं अमेरिका के ज्यादातर कारोबारी भारत को निवेश के लिए उत्तम अस्थान तो मानते हैं लेकिन यहां की बधाल बुनियादी सुविदाओं के कर निवेश से कतराते हैं ये दावा कारोबारी रणनीती बनाने वाली कमपनी APCO और Alliance for US India विजनस की एक अध्यम रिपोर्ट में किया गया है रिपोर्ट में कहा गया है कि 52% अमेरिकी लचर बुनियादी सुविदाओं की वज़ा से भारत में निवेश नहीं करना चाहते हैं अमेरिकी ही नहीं 95% भारत्य कारोबारी भी चाहते हैं कि भारत बुनियादी सुविदाओं पर ध्यान दे जहां तक आर्थिक विकास का संबंद है दोनों देशों के कारोबारियों को आने वाले दिनों में बहुत बड़ा औसर दिख रहा है सर्वे में शामिल अधिकान्ष अमेरिकी कारोबारियों ने भारत को निवेश के लिए अवल अस्थान माना है करीब 70% अमेरिकी उध्यमियों का मानना है कि दोनों देशों के बीच आर्थिक संबंद सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं इसमें कहा गया है कि वीजा संबंदी रोक और बाजार बड़ा मुद्दा है इसके अलावा आउट्सोर्सिंग भी बड़ी चुनावती है कारुबारियों के मुताबिक टैक्स प्रावधानों में कमशुल और लंबे समय के लिए समर्थन मिलने पर बे निवेश करना चाहेंगे अब देखना होगा कि PM मोदी का मिशन अमेरिका में शुरुवात करने से पहले ही भारत में विदेशी निवेश के लिए महाल बनाने की बात कही थी और अमेरिकी कमपनियों को हर सहयोग का भरोसा दिया है PM Modi की ये सहयोग कितनी अमेरिकी कंपनियों को भारत में लाने में सफल होता है ये अब बड़ा सवाल बन लिया है सुदर्शनी उसके लिए मोहित चर्माकरी को डॉक्टरों में शकर देखा जाये तो यहाँ पर बार बार निवेश की बात आ जाती है और जो फोकस आता है वो निवेश पर आता है सवाल ये है कि 10 फीजदी अगर इन्वेस्टमेंट वो देश कर रहे हैं जिनकी आर्थिक परस्तियां अमेरिका से कुछ बहतर है सवाल ये है कि अमेरिका जो खुद अपनी आर्थिक परस्तितियों से जूज रहा है वो कैसे इंवस्ट करेगा हम आकांशे जादा पार नहीं ऐसे की बात नहीं सुमिद्गी मैं कह रहा हूँ कि देखिए आर्थिक मंदी जो 2008 के बाद आई उसमें अमेरिका और अमरिका का साथी की सबकी अर्थव्यस्था को तोड़ दिया और उसमें इंडिया का हालत अब यहा उसमें इंवस्ट्ट्मिट करने के लियुक्त पेए इनगे इंडिया क् Ribas नहीं отд या करेंगे आपको मैं अपको एक डिलों दलो प्राजिव गंदी कह था एमेरिका तो अनों प्रक्रादे कि से तो कहा कि हमारी है क्या दिक्कत आपकर यह है कि ब्यापर नहीए सकता है इंफरास्टर नहीं आपके पास बीदिनस कॉमॉनिकेशन नहीं आपके पास तो साम पिटोरा का लेका है थे तब सारा यह तेलीफॉन का पीश्जिओ का और आज हम मौाइल तक हूच गया है तो इन्फल द्रक्ट्टर की बात है वाफ पास रोट की संस्या है विजिली की संद्सया है इस सारे समयों बेचना है आपको नीक नहीं स्ında आधर की अभी नहीं देगा उसमें बहुत टॉल टॉल कमीट्मेंट्स करते हैं, वेट में इट कामस टू दियल इम्लिमेंटेशन तो उसे दोनों में बहुत बड़ा गैप हो जाता है। सर्चा होनी है, बाचीत होनी है। लेकिन एक बात से मैं में सहमात हूँ जो अभी आपके साथ इस्टूडियो में इक्चल रहे थी, के बादे होते हैं। और ये बात अमरिका के अंदर जो NRAI लोग हैं, उनको भी भली भाती पता है। और वह बात मीडिया के सामने बार बार जरूर भारती मीडिया को होगा, कि काफी बारीकी से जो लोग भारत के बारें उन्हेजर बनाएं। परमानू डील जो तितकारी प्रधारमंत्री जोक्टर मनमोंची ने की थी, उस पर भारत और अमधिका कितने आगे बड़े। तमाम डील हुई है, तमाम बातचीत हुए ह लेकिन कोई ठोस, क्या कोई काम अभी तक उस पर हुआ है, आज भी बातचीत चल रही है, टेकनोलोजी के आधान परदान की बातचीत चल रही है, जैसा अभी स्टूडियो से, अभी मुझे मैंने सुना के वो अपनी टेकनोलोजी नहीं देगा, लेकिन कल डिनर पर दोनों अभी लोगों की बातचीत टेकनोलोजी के अधान परदान की बीवी है, एक बात और खास निकल के जो प्रधामादी नहीं मोदी की तरफ से कही गए हो यह थी, कि आगे से हम टेली कोर्फिंसिंग के जरी भी बातचीत किया करेंगे, और अमरीका के पास जो टेकनोलोजी है, भारती जो वेग्यानिक हैं, वो भारत के चात्रों के साथ, भारती वेग्यानिकों के साथ मिलकल टेकनोलोजी को बढ़ाए जाए, और परधामादी ने एक बात और कहीं कि हम आपसे डिनर टेबल पर भी बात कर रहे हैं, और अब अंतरिक्ष में, मंगल मिशन की उन्होंने जिकर जरूर छेड़ा, और वो जिकर वो कहीं न कहीं जो एनराइ लोग हैं, उनके सामने भी करते निजर आए, कि साथ रुपे दस किलोमेटर के लिए आसे हम वहाँ पहुंच गए, तो ऐसे में अपनी टेकनोलोजी का लोगा वो बराक उबामा, अमरीकी जिन्ता के सामने म जिनल पर होई, कि जो भी आंतरिक शुरक्षा को लेकर मुद्दे होंगे, वो दोनों ही देशों की खूफिया एजिन्सियां आपस में साजा करें, जिससे आंतरिक शुरक्षा को मजबूत किया जा सके, अमरीका को भी आंतरिक शुरक्षा से काफी परिसानी अपार दोनों क यहां पर मुझे लगता है कहीं न कहीं इस बात से सहमत होंगे कि आर्सिक परस्थितियां अमेरिका की बहुत बैतर नहीं है लेकिन इन परस्थितियों में प्रधानमंती नरेंद्र मोदी क्या ढूंड़ेंगे इस मुलाकात के अंदर में फोकस किस पर रहेगा प्रधानमंती अमेरिका को बागबार एहसास कराने के कुछिस कर रहे हैं कि देखे भारत एक अब विकासील नहीं बहुत बिख्षी देश के आसवात पहुचने मारा देश है चाहे वो जनसंख्रा की बात हो जवान की लोगों की बात हो और एक बात है अमेरिका को भी गला थमिन दूर कर भारत जैसा कि आप सपेरों कर देश नहीं है मौस प्लियर्स अब मौस साथ खेलते हैं और मंगल पर जाते हैं और मंगल पर जाते हैं यहां पर कहना चाहता हूं जो जूवा शक्ति की बात की जा रहे हैं भारत की अगर पैंटीस है तो अमेरिका के पास भी तो 42 की है उसमें जादा अंतर का हैं हम कहां पर उन्हें पर लंबी चर्चा की जरूद पढ़ेगी एक एक किताब आये थी स्टेमुल हटिंग्टन की हुआर वी जो अमेरिकन के बारे में कहा रहे थे अमेरिका के ब्यापार पर लट्ने में अमेरिकन का कबजा है उनके सिख्षा और सोथ पर आइसेंस का कबजा है और आमेरिका के बारे में गश्षा पर अमेरिका कर युवा है रॉह किसी लाइक होते टो स्थलेसक्रात फ्रेस यह में ब्हुत अनके तो इंडिया को कोई कहें कि ग्रेट बनाएंगे ग्रेट बना कोई नहीं सकता फिली किलिंटर नाइए थी कुछ दिने पहले के विल मेक यू ग्रेट नेशन और हमारे पास किसी कमी अगर है थोड़ी बहुत तो हमारे पास पुंजी की कमी जुरूर है लेकिन हम प्रतिभा में और महिनत की स्पीचे नहीं है और हम विक्सित करेंगे जहां अमेरिका मदद करें यूरोप मदद करें लाइए एक बात जुछ आपर रॉक्टर साब ने हावे काफी महतरपून कही है जियारचन साब हमेशा अगर भारतिय प्रधान मंत्री किसी विक्सित देश के अंदर ज यह सबसे बड़ी बात है कि अगर बराबरी की बात होती न तो आज हमारी यूरोपी और डॉलर एक समान होता आज साथ रुपे और बासट रुपे या पचास रुपे की रेट नहीं होती और यह इंद्रा गांदी ने इवन वी वेर इंडिपेंडनेंट हमारी एकॉनमी कु अगर हम आई-टू-आई कॉन्टेक्ट करके बात करते हैं तो हमारी दूनु करेंसी भी तो बराबर चले यह क्यों नहीं है यह कौन सी एकनॉमिक से और हम डेवलप्मेंट कर रहे हैं तो निशीत तोर पर है सरेंजी ने जो बात उठाई यही सोचने वाली बात है इसलिए आज हम आख से आख मिलाकर इसलिए साथ चलने की बात नहीं हो रही थे हम आगे और पीछे चलने की बात कर रहे थे वी तर्ट कि देखिए एक समय वो था कि जमारे डालर और रूपी बराबर थे लेकिन बीच में ऐसी कौन सी स्थितियां आई कि जो है रूपया कमजोर होता ग कि अगर आगे चलना है तो निश्चित तौर पर उनकी अनिवारिष्टा है को हिंदुस्तान को साथ लेकर ही आज आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं आप हिंदुस्तान को इसलिए अब वो इस्तिती दूसरी रही है जो बात है वही है एक दिन में बार बार कहरा हूं कि एक दिन बीस्वास पैदा हुआ है इसका प्रेडाम आपको दूरगामी दिखेगा तुरंत नहीं दिखेगा तो सकता है कु ब्यापार के छेट में आगे बात्चीत की जाएगी रच्छा के छेट में आगे बात्चीत और प्रधान मंत्री मर्मोहन सिंग जब निवार गए तो सब से पहले उन्होंने महां के मेर से मुलाकात की और उन्होंने पूछा कि भाई आप 9-11 के बाद से कौन सी टेखनीक इसको आप बीजेपी इसको आप मोधी या इसको आप रूलिंग पार्टी से ना देखें जैसे आप कह रहे थे कि आल्रीडी हमने अमेरिका में इस्टाबिश कर दिया है कि मेडिकल के छेतर में अगर किसी की बोलबाला है एशियंस का तो है उस एशियंस में भी अगर कोई ह है तो हम इंडियंस है और वो आज 10 दिन में और 15 साल में नहीं हुआ है पिसे 40 साल का रेकॉड है आप यही चीज हर फिल्ड में एजुकेशन में आप देख लीजिए हरवड में आप प्रफसर्स देखें इंडियंस हैं कि नहीं आप बाकी जगह देखें कि नहीं इन्डियोड का एक पॉलिटिकल पाटि का या एक टाइम फ्रेम का देखें नहीं है इसको कोई नहीं कर रहा है तो चीजे है जिस्की बाद सरंजी कर रहे है कि यहीं इंडियन होते हैं कि अपने हां रत्ता दुकूरा फेकते हुए चलते हैं और यही जम अमेरिक्या में जा वातावरन देने कि जिसकी चर्चा आप कर रहे थे चल्ड कि आपको हां सुरच्छा चाहिए आपको टेप नहीं कार्पेट चाहिए यह सारी चीज आप धीरे धीरे होती है आज उ प्रधान मंत्री जो है भारती जनता पार्टी नहीं है दिश्चित तोर पर आज हिंदुस्ता गर्द से उपारा रहा है अच्छी खबर भी अमरीका से आ रही है कि यहां कहना रहे लोग यह बात मान जरूर है कि प्रधान मंत्री आंखों में आके डाल कर रहे मेरा सवाल यह है कि प्धामंत्री ने अपने भासर में कहा कि एक पाउं अमरीका से भारत में रखे आप एक पाउं अमरीका और एक पाउं भारत में रखे क्या आपकी सरकार यह माहूल दे पाएगी प्धामंत्री ने मोदी यह लोगों में विश्वास जगा पाएंगे कि नह लेकिन आदमी का जुडाव अपने देश से निश्चित तोर पर रहता है उन्होंने वीजा के छेत में उन्होंने आप प्रवासी भार्तियों के लिए जो माहौल वहां उन्होंने कुछ घोश्राय भी की हैं तो इसलिए माहौल बनाने की का की बात कर रहे हैं कि आप आईये औ में जो भार्तियों में उस्सा है किस बात का है जब हम एक जिले के होते हैं मैं प्रताब गड़का हूं मैं नोईडा में बैठा हूं एक प्रताब गड़का ब्यक्ति मिल जाता है तो लगता है घर का मिलाए अगर मैं दिल्ली में आ जाता हूं कुछ तरप्रदेश का मिलता ह तो लगता घर का, आप वासिंगटन में हैं इस समय, अगर आपको कोई दिल्ली का मिल जाए, तो लगेगा आपके घर का है, यह उस्ता है, अपने प्रधान मंत्री को भारत देश के प्रधान मंत्री को अपने बीच में पाकर, सारे नराई जो हैं, जो उनका उस्ता है, आज का सिंगटन डी-सी के सामने पहली बार गर्वा हो रहा था, यह भुच्छण था, ठीके, डॉक्टर मेश, इन्वेस्टमेंट कॉन्फिडेंस बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, परस्थितियां रेड कार्पेट की जरूर बनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन वो इन्वे इन्वेस्टमेंस डील में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, अगर टेकनलोजी माएंगे तो हर्थियार मिल जाएगा, अगर आप ख़जना चाहने तो टेकनलोजी नहीं मिलेगी, और जहां तक के बात है, इकनोमिक डील की बात आप बता रहे हैं, डवलो टीम इंप्रूव् हमारे बिने जिए और पहले पेलिटिक कह रहे हैं जो आप देख प्रइमेंस गार्वा कराने जाने पख़लाना उंप्रप्रान के लिए वार बार बार कहते हैं प्यदान मंत्रिन हैं विंस्तान के लेकन ओसकी अच्छा माहौल होगा एक अच्छा विश्वास पैदा होगा सवेच्छ की नजर में गिर जाए उठ जाए Uठ जाए लेकिन बजटि啊 अपनी नजर में गिर जा कने तो आच जो चित्त अ में आप जो उठ रहा है जो उसका स्वाविमान जागा है इस सबसे बड़ी बात है। हम इस confidence की कहां से बात करें। देश में आलू भी बिक रही है थरातल पर आप यह भूल जा रहे है। लेकिन आप हां और आप सब कुछ बात कर रहे हैं। ये ले आए गे अब दो महिने बाद कीज़ीं आहे गार मेरका से उटक्निशा में आइंडि कोई इने वाला नहीं है ना चायना भाना देगा ना अमेरिका सब अपने चीज लाकर दैखने को थार्चिण सब्सक्राइब mir का की उनचासब बार करатने कि उनचासब 1 हम नहीं देना चाहते हैं और क्यावन की बात करेंगे हम सब कुछ लेना चाहते हैं तो इसलिए यहीं बार-बार मैं कह रहा हूं कि अब यह होने वाला नहीं है तो प्रदान मंत्री क्योंकि यह देश जो है डबल डीजिट जीडिपी में जब जाएका तभी मुल्क तरक्की कर रहें जो इसी सदी जो है एसिया की सदी और भारत की सदी बनाने की बात करें जब तक बीदेशों से निवेस नहीं आएगा तब तक आप कैसे कलपना कर रहें कि साथ जीजिए इसलिए देश की बेवस्ता के साथ साथ आपको संबंध भी बेथर करना होगा आज जो अमेरिक इतना अंधा दून आप विदेश की यातरा कर रहे हैं इसका क्या मतलब है मुझे एक फॉर्मर प्राइब मिनिस्टर बता दीजे जो कुरसी समालते हैं इतने धरा-धर दौरे पर गया हो क्या इस देश में अभी समस्यां कम हैं जो बेसिक समस्या मैं एक आम आदमी उस मुझे क्या खाना मिलता हो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है और क्या इस देश जो सोरे के चिरिया कही जाती थी यह देश हम कुछ सक्षम नहीं है क्या ऐसा कुछ भी नहीं है यही थाली का भोजन देखते हुए साथ साल हो गया और भोजन गायव हो गया और हम अपने चल रही है और कुछ देर के बाद दोनों नेता जो है एक प्रेस कॉंफरेंस भी करने वाले हैं जिसके बाद बताया जाएगा क्या कुछ जो है भारत और अमेरिका के बीच में समझोते हुए और क्या कुछ इस मुलाकात के बाद निकल कर सामने है डॉक्टर अबिश कुछ क की तरफ से एकस्पेक्ट कर रहे होंगे यह बात इसपस्ट कर दी गुड टेरिज्जम और बेड टेरिज्जम की रिदिन नहीं चलेगी लेकिए गुड टेरिज्जम अमरिका कहीं बारे मिस सब्दों का इस्तेमाल करता है जब हिंदुस्तान के ओपर मुंबई में हमला होता है तो अमरिका की तरफ से कहा जाता है द अगर आज कोई आतंगवाद पर बातचीत होती है या आतंगवाद में मदद करने के लिए भारत अमरिका के साथ आता है क्या हाफिज सहीद जैसे लोगों को अमरिका भारत आने के लिए भारत की मदद करेगा दाओ इबराहिम जैसे लोगों को मदद करेगा तो इस तमाम च और वन परसेंट भी कहीं से मुझे हूप नहीं लगता आप जरूर कर सकते कि मैं अकरात्मक सोच कर रहा हूं लेकिन ऐसा नहीं है अमेरिका जब खुद जाके वहां से मार गिराके अपने दुश्मन को सब कुछ कर सकता है और हमारे लिए कहता है कि यह है रूल है और इसलिए भाज साथ सही कहा रहे थे कि अमेरिका के लिए पाकिस्तान most favored nation है हम नहीं है हम मैरिका से expect नहीं कर सकते जो पाकिस्तान को करेगा इसलिए या तेरिजिम जो मोडी जी ने step लिया है कि ये soft terrorism या गुड टेरिजम और बैट टेरिजम की यहां पर बात हो रही है दिनेज जी सवाल यह है कि फिर आईएस आईएस के लिए हमारा क्या स्टेंड रहेगा पहले ही मोदी जी न असब्कार टकर दिया है और उन्हों नेखानिस्टान के मामले भी कहा ए इराग के मामले भी कहा गृप कि पाकिस्तान के प्रच जो अमेरिका का नजरिया है अब ओ नजरिया धीर एक दिन में नहीं बताज जाएगा देखिए सारे जितने विश्व के देश हैं वो सब समझ रहे हैं धीरे धीरे इस बात को कुछ अमेरिका एक जटके में मना करता है आपको तुमें इस चीज को अमेरिका के लिए आये थे हैं और आज अमेरिका को जानकारी है कि हापिस साइद भी वहीं है डाउद इबराहिम भी वहीं है यह भारत से ज़्यादा सधीक जानिक कारी अमेरिका को है इसलिए ऐसा नहीं है कि अमेरिका को जानकारी नहीं है लेकिन आज अमेरिका चाहे कि आ जरूर आएगी अब दोनों राष्टा धिच की समुद्धे तक पहुंचते हैं यह बात देखने की हैं हम आप बैट के हां नहीं कर सकते हैं लेकिन मुझे लगता है कि कहीं न कहीं से क्योंकि मोदी जब से गए हैं इस बात पर बार बार जोड़ दे रहे थे कि जब हम पहले आ आतंकवाद आपके घर पर पहुंच गया आपके आगन में पहुंच गया तब आप आतंकवाद की बात सुदकार करें तो मुझे लगता है कि अमेर्क्या को अपने नजरिये में परिवर्तन अगर हुआ है तो ठीक है नहीं तो लाना पड़ेगा उनके साथ इस चेश्टर नहीं है कि भारत की तरफ से इस तरीके कोई कदम उठाया गया हो या इस तरीके सब इदेशों में जाकर अपनी कोश्चे की गई हूं सवाल यह है कि भारत प्रधान मंत्री सिर्फ उसी हमारी पिछली नीतियों की वज़े सा इसा कर रहे हैं या अमेरिका के स्टेंड की वज़ पर कभी भी साथ नहीं देगा वो पाकिस्तान का साथ देगा और इंडिया भी कभी भी अमेरिका को अफगाणिस्तान और मिडल इस्ट में आतंकवाली से लड़ने की लिए मदद नहीं करेगा दोलों का स्टेंड साफ हैं कहीं कोई कन्फुजन नीं मोदी ने के लिए उसमे कहीं कोई confusion नहीं है और आपको अपने मुद्दे खुद सुझाने होंगे अपने मुद्दे को थर्ड पार्टी और फोर्ट पार्टी की मेडियसन पर छोड़ना नहीं होगा और आज मैं प्रिछले बार भी कहा था कि मोदी जीव को पाकिस्तान की समस्या है कुद हिंदुस्तान की तागत पर सुझाना होगा अभी पीछे पीछले बार जब कसाब बंबी में किये थे पर संसत भार्टा तो बोर्डर पर आर्मी चली गई थी और विल्कुल महल तयार हो गया तो पाकितान डर गया था तो अमरिकाने का संज्यम बरतो संज्यम क्यों बरत कि नेता और उसमें महत्वपूर्ण है कि प्रधानमंती दरेंदर होदी के साथ बड़ाक वामा जो है साथ रहने वाले हैं मार्टिन लूथर में में मूरिल पर जाता है तो वहां वी जब को जाता है तो यह से गांधी जी के लिखी गीता को खादी में लपेट के देना कोई कोई देने और लेने वाले के उपर डिपेंड करता है कि आप उसको किस भाव से दे रहे हैं और लेने वाला उसको किस भाव से ले रहा है किसी के लिए वो गीता होगी और किसी के लिए वो एक किताब होगी तो मुझे रखता है नहीं कि एक मैसेज देनी की बात होती है आपको मैं कोई एक बस्तू अगर गिफ्ट में दूँ तो मैसेज होता उसमें उस मैसेज को आपके सुरूप में तो कहना हूँ न कि हमारे देने का मतलब है गीता ज्यान का उपदेश है गीता सांती का उपदेश है हम सांती चाहते हैं हम ज्यान चाहते हैं अप उसको समझते है उस भाव में तो उस्मे स्थ आ होता है, कोई भी देश जब किसी देश में जाता है, तो निश्चित तोर पर अपने देश की जो परिपार्टी होती है अपनी देश की जो संकिर और मोदी जी ने चीज और कहा था कि देश वही जो देश दर्सन से चलता है वही देश जादा ठीका होता है जो देश बिचारों से चलता है वो समय सबर पर खंडित होता रहता है भा किया की सदी में भारत की सदी है और नाट्रे डमस्की ओस वह सुवाड़ी कि आने वाला एक किस्वी सदी का नेत्वित कोई ऐसा राष्ट करेगा चुद तीनों तरफ से समुद्ध से गिला होगा मुझे लगता है कि भारत होगा और उसका नेत्वित मोधी जी करेंगे कुमर सत्तर मिट से जादा हो चुके हैं बैठक में कितना वक्त और लगेगा और कब ये प्रेस कॉनफरेंस होगी दो गुंटे के आसवास का समय इसमें लगेगा जो भी खबरें वाइट हाउस से आ रही है उसमें दो गुंटे का समय बता जा रहा है हाला कि पहले तीम घंटे तक मुलाकाश चलने की बाद थी लेकि दो गुंटे के बाद अमोमन अभी कुछी समय बाद परधार मंती ने ने मोधी और बराक वुमाई जोइंट कॉनफरेंस करेंगे जिसमें जो पूरा खाका जो इस मुलाकात कर रहा है क्या लिया क्या दिया कैसे आगे चलेंगे जोइंट एडिटोरियल में जो बाते कहीं गई है चलो साथ चले चलें तो ये तमाम बातों का खाका सामने आ जाएगा और अभी कुछी समय बाकी है समय जिसके बाद ना सिर्फ भारते मीडिया बलकि पूरी दुनिया की मीडिया की नज़र इस पर है कि आखिर जो सबसे पुरानी डेमोकरिसी और सबसे बड़ी डेमोकरिसी के बीच बात होती है निश्री तोर पर ये पूरे एसियन महादी पर बदलाव लाएगी अगर कुछ मजबूत बात महां से निकल के आती है भारत चाइना भारत नेपाल पाकिस्तान और क्वी भारत के लिए अमरीका जो है एक मजबूत एलाइस हो सकता है और ये समय की मांग है ये अमरीका भी इस बात को समझ रहा है तो हमें कुछ इंजाज जरू करना अब अब एक एजिंडा कहा जा सकता है भारत को लेकर और सवाल ये है कि अब इस मुलाकात के बाद क्या कुछ निकल कर सा क्या मोदी ओबामा की महा मुलाकात सफल रही आप अपने जवाब हाँ या नामी भीच सकते हैं जवाब के लिए आप एसमस कर सकते हैं एसमस करने के लिए अपने मैसेज बॉक्स में जाए एस यू टी लिखें फिर स्पेस दें फिर अगर आपका जवाब हाँ है तो यस लि इस मैसेज को आप 0875 0047 855 पर भेज दें आप अपने जवाब हमारी वेबसाइड www.sudarshannews.com पर जाकर भी दे सकते हैं सवाल का जवाब अगले दिन रात 9 बजे के शो में दिखाया जाएगा वह सुदर्शन न्यूस का कलकास जो सवाल है वो हमने आपसे पूछा था क्या अमेरिका से निवेश लाप आएंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी इस सवाल के जवाब में 95% दिलोगा कहना है हाँ और 5% दिखा नहीं इसके साथ हमारे इस खास पेश में इसना ही बाकी खबरों के लिए देखते रही है सुदर्शन न्यूस जै